हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, दो स्टेशनों ए और बी के बीच की दूरी चार सौ चौरानवे किलोमीटर है। एक ट्रेन स्टेशन ए से तीन पीएम पर चलना शुरू करती है और स्टेशन बी की ओर तिरासी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बढ़ती है। एक अन्य ट्रेन स्टेशन बी से चार पीएम पर चलना शुरू करती है और स्टेशन ए की ओर चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बढ़ती है। वे किस समय पर मिलेगी? यहाँ पर देखो दोस्तों, क्या है स्टेशन यहाँ पर तो बी है और यहाँ पर क्या है? ए है। तो ये चलना प्रारंभ करती है इस साइड में तीन बजे, तीन पीएम यानी कि दोपहर के तीन बजे। और ये यहाँ से चलना प्रारंभ करती है कितने बजे? चार पीएम पर। ये स्पीड इसकी कितनी है दोस्तों? तिरासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से इसकी स्पीड है, यानी कि तिरासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी। तो चार बजे ये चलना प्रारंभ करेगी, चार बजे तक ये कहाँ पर पहुंच जाएगी? यहाँ पर पहुंच जाएगी। तो टोटल दूरी कितनी है? चार सौ चौरानवे। तो तिरासी तो यहाँ पर हो गई। अब दूरी तय कितनी करनी है इसको? चार सौ चौरानवे माइनस तिरासी यानी कि चार सौ ग्यारह किलोमीटर की दूरी तय करनी है। अब ये यहाँ से चलेगी और ये यहाँ से, तो अब हम इनको कैसे निकालेंगे टाइम इनका, भाई कितने टाइम पे मिलेगी? एक घंटा तो इनका ये हो गया, ये हम बाद में ऐड करेंगे दोस्तों। तो यहाँ तक तो बच जाएंगे चार पीएम दोस्तों, क्योंकि चार पीएम बच जाएंगे यहाँ पर, एक घंटे में ये यहाँ पर आ जाएगी। तो दूरी कितनी हमारे पास है, टाइम निकालेंगे चार सौ ग्यारह बटे में चाल। चाल क्या हो जाएगी दोस्तों? जुड़ जाएगी। जब भी आमने सामने से ट्रेन आ रही हो तो चाल क्या हो जाती है? जुड़ जाती है। तो ये किस स्पीड से आ रही है? ये आ रही है हमारे पास चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। तो हम क्या करेंगे, चौवन प्लस में तिरासी करेंगे यहाँ पर, चौवन प्लस में तिरासी यानी कि दूरी अपॉन में चाल। तो ये क्या हो जाएगा, चार सौ ग्यारह बटे में एक सौ सैंतीस हो जाएगा। इसको कट करेंगे तो कितने बजाएगा, तीन बजे। ये तीन क्या है हमारे पास, घंटे आए दोस्तों, यानी कि चार बजे तक तो यहाँ पर पहुंची, चार बजे के बाद तीन घंटे बाद क्या हो गया, आपस में मिलेगी ये, तो चार तीन सात, तो कितने पे मिलेगी दोस्तों, चार पीएम तो यहाँ पर हो गया, तीन घंटे और जोड़ेंगे तो चार तीन सात बजे क्या होगी ये, सात पीएम पर एक दूसरे से मिलेगी। यही क्या हो जाएगा हमारा answer, option number A is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।